इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Pharmtech Chlorella Veggie Capsule Chlorella iron, folate, vitamin A, B दो, बी छः, बी बारह और C, protein, niacin, pantothenic acid, alpha और beta carotene, selenium, potassium, arginine, zinc, omega तीन फैटी जैसे फाइटोन्यूट्रिएंट्स से भरपूर है। एसिड, मैग्नीशियम और फास्फोरस। इसमें antioxidant, anti diabetic, anti hypertensive, anti cholesterol, immunomodulatory और कार्डियोप्रोटेक्टिव गुण होते हैं। क्लोरेला में सभी आवश्यक प्रोटीन काफ़ी मात्रा में मौजूद होते हैं। यह एक अच्छा शाकाहारी स्रोत है। क्लोरेला यानी कि क्लोरेला वल्गेरिस मीठे पानी के हरे शैवाल में से एक है जो पोषण मूल्य में जैव सघन है। यह एक अच्छा प्रोटीन स्रोत है और इसमें आवश्यक ट्रेस तत्व होते हैं जो शरीर के कार्यों को बढ़ाते हैं और इष्टतम पोषण भी प्रदान करते हैं। क्लोरेला एक चमकीला हरा शैवाल है जिसमें 50% प्रोटीन होता है। यह आयरन, फाइबर, विटामिन बी, जटिल कार्बोहाइड्रेट, पॉलीअनसेचुरेटेड वसा और ल्यूटिन और विटामिन सी जैसे एंटीऑक्सीडेंट से भी समृद्ध है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये प्रोटीन, विटामिन और खनिज जैसे पोषक तत्वों का एक समृद्ध स्रोत है। दो, प्रतिरक्षा प्रणाली के कार्य और विषहरण का समर्थन करता है। तीन, रक्त शर्करा के स्तर को प्रबंधित करने और इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार करने में मदद करता है। चार, शरीर में सूजन और ऑक्सीडेटिव तनाव को कम कर सकता है। पाँच, वजन घटाने और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में सहायता कर सकता है। छह, आंत के स्वास्थ्य और पाचन में सहायता करता है। सात, त्वचा के स्वास्थ्य में सुधार हो सकता है और घाव को आराम मिल सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।